नमस्कार आप देख रहा है पमार्थावाज खबर हर्दोई से समाजवादी यूथ बिग्रेट के पूर्व जिला दक्षराम क्यान गुपता ने महंगाई बिरुजगारी और डूपती अर्थी विवस्ता के लिए केंद्रग और प्रदेश की भासपा सरकार को दोशी ठहराते हुए समाजवादीयों ने हर दोई 29 चुराहे पर सरसो तेल की बोतलों का माला पहन कर रोटी और खाली थाली लेकर प्रदर्शन कर सरकार तक आवाज पहुचाने का काम किया सरसो तेल की बोतलों का माला पहन कर हाथों में खाली धाली वरोटी लेकर सपा नेता रामग्यान गुपता ने कुरोना गाईडलाइन का पालन करते हुए शांती पोर तरीके से दूरी वा मास्क के साथ सरकार तक जन्ता का दर्द पहुचाने का काम किया रामग्यान गुपता ने कहा कि आज भासपा सरकार में पैट्रोल, डीजल, रसोई गैस की बढ़ती कीमतों और सबजीवा खाने के तेल के दाम साथ में आस्मान तक पहुँच चुके हैं चौतरफा महंगाई से गरीब वर्ग परिशान हो रहा है बही कड़ी मेहनत के बाद भी दो वक्ती की रोटी नहीं जुटा पा रहा चौतरफा बढ़ती महंगाई बिरोजगारी ब्यवसाइक बंदी डूपती अर्थिववस्था की वजह से ब्यापारी किसान युवा सब परिशान है उन्होंने कहा 30 दिनों में 16 बार पैट्रोल डीजल के दाम बढ़े हैं लगता है सेंट्रल विष्टा के प्रधान निवास, कारयाले, महाबिमान, बभासपाई चुनाव खर्च का बोज जनता के कंधो पर आगया है भासपा सरकार ने जनता को महंगाई रोजगार विकास के नाम पर आज तक सिर्फ धोका ही दिया सब्सक्राइब कर रहे हैं इस मौके पर व्यापार सभा के जिरादेक्ष सुधीर गुपता मिन्ना, धर्मेंद्री यादव दीपू, सोनु गुपता, पंकची यादव, नवीन पाठक, उमेज गुपता मौजूद रहे हर दोई से वीरोचीफ रही प्रकाश शुकला के साथ सयोगी संबादाता अमरपाल सिंखी रिपोर्ट